तो iPhone खरीदना है आपको Amazon और Flipkart के सेल में, बट कंफ्यूजन है कौन सा खरीदे, 12, 13, 14, कौन सा वैल्यू फॉर मनी है, या फिर इन सबको गोली मारो सीधा iPhone 15 खरीद लेते हैं। I am gonna help you choose the best iPhone, but ये एक iPhone मत खरीदना यार, ये आपने खरीदा ना तो आप मेरे रियल सब्सक्राइबर नहीं हो। एंड मैं आपको कुछ टिप्स भी दूंगा कि कैसे फटाफट आपको डील ग्रैब करनी है, सो पूरा वीडियो एंड तक देखना। एंड एक ही चीज करना रिटर्न में 300 के हमें करना है, सब्सक्राइब कर देना। सबसे पहले हम मेन डाउट पे आते हैं, iPhone 13 या iPhone 14, बिकॉज ये डाउट बहुत सारे लोगों को होने वाला है। जब iPhone 14 लॉन्च हुआ था, मैंने और काफी सारे क्रिएटर्स ने चिल्ला चिल्ला के बोला था अपने पैसे बचाओ, iPhone 13 खरीदो। तो अभी हम डील्स देखें तो iPhone 13 Amazon पे 46,000 का है, कार्ड का ऑफर लगाओगे तो 44,500 में आपको मिलेगा। एक्सचेंज बोनस भी है बट वो सबको मिलता नहीं है, तो let's not count it. And अगर हम iPhone 14 की बात करें तो वो आपको ऐसा बोला जा रहा है Flipkart पे पचास हज़ार रुपये में मिलने वाला है। अब इसमें इन्होंने कार्ड ऑफर गिने हैं, एक्सचेंज बोनस गिना है, वो तो सेल डेट के दिन ही पता चलेगा। But let's for now consider 44,000 iPhone 13, 50,000 iPhone 14। 100% आपको आंख बंद करके iPhone 14 लेना चाहिए, क्योंकि इतने छोटे प्राइस गैप के लिए 13 लेना वर्थ इट नहीं है। बिकॉज iPhone 14 और 13 वैसे तो सेम ही है, प्रोसेसर सेम है, डिस्प्ले सेम है, बैटरी साइज सेम है, but the thing is iPhone 14 में आपको छोटे छोटे इंप्रूवमेंट्स मिलते हैं। उसका कैमरा सेंसर पीछे वाला थोड़ा सा बड़ा है, फ्रंट फेसिंग कैमरा में आपको ऑटो फोकस मिलता है, आपको वीडियो में एक्शन मोड भी मिलता है ऑन iPhone 14। तो ये इंप्रूवमेंट्स तो है ही। उसके साथ साथ iPhone 14 has six G B of RAM, iPhone 13 has four G B of RAM. अब आपके एवरीडे यूजेज में कोई फर्क नहीं पड़ने वाला ज्यादा, आई डोंट थिंक सो. क्या पता फ्यूचर में ये लोग बोलेंगे iOS 19, 20, 21 का कोई वर्जन आया, वो लोग बोल देंगे कि अब चार जी बी वाले iPhone में ये चलेगा नहीं, छह जी बी वाले iPhone में चलेगा, तो आपकी फुकट में सॉफ्टवेयर अपडेट चली जाएगी। That's why I am saying go with the iPhone 14, because अगर आप फ्यूचर में फोन बेचते भी हो ना तो any day iPhone 14 will fetch a little bit more value than iPhone 13। तो अभी आप जो पाँच छः हज़ार रुपये ज़्यादा डालोगे उसकी वैल्यू आपको मिल रही है over the period of time. इनकी डिस्प्ले, बैटरी, चार्जिंग जो सारी एवरीडे थिंग्स है वो सेम ही होने वाली है। आप मेरा iPhone 13 का रिव्यू जाके देख सकते हो, आपको और ज़्यादा पर्सपेक्टिव मिलेगा। बैटरी डिसेंट है दोनों फोन्स की, एक दिन चल जानी चाहिए और नॉर्मल यूजेज। हेवीली यूज करोगे फाइव जी पे तो शायद आपको end of the day charge करना पड़ेगा, एंड चार्जर आपको अलग से ही लेना है। iPhone के सारे चार्जर की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। But if you want the best battery on any iPhone and आपको बड़ा डिस्प्ले भी चाहिए, iPhone 14 Plus is the way to go. जब ये लॉन्च हुआ था 100% ओवर प्राइस था, कोई सेंस नहीं बनती थी 90,000 रुपीज़ पे ये फोन को खरीदने के लिए। बट अब अंडर 60,000 रुपीज़ ये अच्छा है, बिकॉज इसकी बैटरी सही में बहुत सॉलिड है, डिस्प्ले बड़ा है, so you can go with this phone as well. But ये दोनों आपको Flipkart पे मिलने वाले हैं, तो I would suggest you one thing, 7 तारीख से Flipkart प्लस मेंबर का सेल शुरू होने वाला है, तो 6 अक्टूबर 11:59 PM के बाद लग जाओ Flipkart पे, रिफ्रेश करते रहना फटाफट फटाफट, एंड ऑफर प्राइस में जल्दी से ग्रैब कर लेना। फिर मुझे ये कलर चाहिए, वो कलर चाहिए, ऐसा चाहिए, वैसा चाहिए, ज़्यादा टाइम मत बिगाड़ना, बिकॉज द प्रॉब्लम इज कि ये प्राइसिंग बहुत जल्दी बढ़ जाती है। इनिशियली 15-20 मिनट लोगों को मिलती है ये प्राइस पे, फिर हज़ार हज़ार दो दो हज़ार रुपये बढ़ते रहते हैं। अब एक और चीज़ कर सकते हो, अभी से आपको जो वेरिएंट चाहिए वो अपनी कार्ट में रख सकते हो, एंड फिर जब भी सेल का टाइम आएगा तो फटाफट रिफ्रेश करके कार्ट से सीधा चेकआउट कर लेना। Maybe that way you can save the variant that you want. But Flipkart का सेल हमेशा बहुत शेडी होता है, ये लोग धीरे धीरे प्राइस बढ़ाते ही रहते हैं, तो जितना जल्दी हो सके ऑर्डर कर लेना। अपने दोस्त के पास या किसी के पास Flipkart प्लस का अकाउंट है तो definitely it will give you an advantage. एक और चीज़ आप कर सकते हो, कोई भी iPhone आप खरीद रहे हो तो Gear31.com से एक्सेसरीज खरीद सकते हो। We have this really cool carbon light cases जो एरामिड फाइबर से बने, तीन हज़ार चार हज़ार रुपए के यूजुअली ये केसेस आपको मिलते हैं, हम आपको उससे आधे प्राइस में दे रहे हैं। लिटरली आपको फील ही नहीं होगा कि आपके फोन पे केस है। एंड हम ये इजी इंस्टॉल टेम्पर्ड ग्लास भी जल्दी लाने वाले हैं। अभी ये वेबसाइट पे नहीं है बट कुछ दिनों में आ जाएगा। बहुत ईजी है, इंस्टॉल फ्रेम डालो एंड ग्लास इंस्टॉल कर दो। बाकी brands charge you eight hundred, nine hundred, thousand rupees, हमारी प्राइसिंग फाइव हंड्रेड रुपीज या उससे कम ही होगी with the install frame. So go check out Gear31.com, promo code gear ten use करना फॉर टेन परसेंट ऑफ। अब हम आ जाते हैं to the iPhone that you should not buy at all. ये खरीदना ही नहीं है आपको, and that is iPhone 12। अब मैंने ये फोन पूरा एक साल यूज किया है, फिर मैंने 13 पे स्विच किया था एंड फिर बाकी iPhones पे। And I can tell you iPhone 12 and iPhone 13 same दिखते हैं बट बहुत डिफरेंस है दोनों में। iPhone 12 का सबसे पहले तो बेस वेरिएंट सिक्सटी फोर जी बी है, वो आपको डील में कुछ thirty three, thirty four thousand rupees का मिल रहा है। एंड 2023 में कभी कभी one twenty eight G B enough नहीं पड़ता। आप सिक्सटी फोर जी बी का क्या अचार डालोगे? लाइट यूजर को भी सिक्सटी फोर जी बी नहीं लेना चाहिए, वन ट्वेंटी एट लोगे तो प्राइस और बढ़ जाएगी। एंड यहाँ पे iPhone 12 की बैटरी ऑनेस्टली उतनी अच्छी नहीं है। पहला फाइव जी वाला iPhone था तो फाइव जी के साथ आप यूज़ करोगे बैटरी लंबी नहीं चलती है। एंड उसी के साथ साथ इसकी बैटरी हेल्थ भी ओवर टाइम उतनी नहीं टिकती थी जितनी iPhone 13 की टिकी है। तो हंड्रेड परसेंट ये iPhone आपको नहीं खरीदना है। यूजुअली मैं सजेस्ट नहीं करता कि ज़्यादा पैसे डालो और दूसरा iPhone लो, बट यहाँ पे मैं आपको बोलूँगा every single rupee that you spend for iPhone 13 is worth it. 13 या 14 लो, बजट बढ़ा के 12 आपको नहीं लेना, उससे बेटर वो प्राइस में कोई और एंड्रॉयड फ़ोन ले लो। And same goes for iPhone 11 and बाकी जो भी iPhone है। बट अगर आपका बजट फ्लेक्सिबल है एंड आप सोच रहे हो कि मैं iPhone 14 ले लूँ डील में या ज़्यादा पैसा दे के iPhone 15 ले लूँ, अगर आपका बजट आपको परमिट करता है iPhone 15 आपको खरीदना चाहिए। आपने देखा होगा वो शर्ट वाला मीम कि iPhone 14 iPhone 15 सेम ही दिखते हैं। हाँ, बाहर से शायद सेम दिखते होंगे बट बाहर से भी सटल चेंज है। यहाँ पे उन्होंने थोड़ा सा बेटर कर दिया है in hand feel and this is the biggest upgrade to a normal iPhone in recent times, because यहाँ पे इन्होंने डायनामिक आइलैंड दे दिया है। उसके अलावा प्रोसेसर तो नया है ही compare to 13 and 14, battery भी काफ़ी मस्त चलती है and the cameras have been the biggest improvement. सच में एप्पल ने स्मार्ट एच डी आर फाइव के साथ कितने सारे इश्यूज थे वो फिक्स कर दिए, तो main camera, ultra wide camera, front camera, everything is much better. Plus आपको टाइप सी पोर्ट भी मिलता है। मैं तो iPhone 14 प्रो यूज़ कर रहा था and I am also considering to switch to the iPhone 15 now. दोनों में से डिसाइड कर रहा हूँ किसको बेचना है and this is gonna end up being sold. तो I love the iPhone 15। अगर आपका बजट है कुछ कैशबैक वैशबैक लगा के 75,000 के आसपास आपको मिल सकता है, It's worth it. And अभी हम प्रो iPhones की बात करें तो प्रो iPhones पे वैसे उतनी कुछ डील नहीं है। iPhone 14 प्रो अगर आपको मिल रहा है एक लाख रुपए के अंदर then you can consider it. But the thing is, मैंने आपको जस्ट बताया iPhone 15 का main camera, ultra wide camera मुझे iPhone 14 प्रो से काफ़ी बेटर लगा। It's the much needed upgrade. तो फिर आई एम नॉट श्योर आप प्रो वाला वेरिएंट क्यों लोगे ज़्यादा पैसा देके। I can only think of one और टू रीजंस। अगर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज डिस्प्ले चाहिए, आपको तीन लेंस चाहिए, telephoto camera is important to you, and कुछ लोगों को होता है ना कि मुझे तीन कैमरा वाला iPhone चाहिए, तो वैसी चीज़ है, then you can consider the iPhone 14 Pro एक लाख के अंदर अगर मिल रहा है तो। एक लाख से ऊपर आप डाल रहे हो तो आई एम अज्यूमिंग आपके पास अच्छा खासा पैसा है, तो फिर थोड़े ज़्यादा पैसे डाल के iPhone 15 प्रो सीरीज ही लो। 13 प्रो 14 प्रो लेने की जरूरत नहीं है। 13 प्रो एंड 14 प्रो के बीच में अगर आप कंफ्यूज हो, लेट से आपको 13 प्रो पे बहुत अच्छी डील मिल रही है इन कंपेरिजन टू 14 प्रो, तो वो उठा लो। मैंने भी 13 प्रो से 14 प्रो पे अपग्रेड किया था, बैटरी तो डाउनग्रेड लगी थी मुझे इस पे, कैमरा ऑल्दो 48 मेगापिक्सल का था, इतना कुछ ड्रास्टिकली डिफरेंस नहीं था। And that's basically my iPhone buying guide. तो आप सेल में ले रहे हो, सेल के बाद ले रहे हो, आई एम श्योर ये गाइड आपको 100% हेल्प करेगी। So let me know your opinions in the comments कि आप कौन सा iPhone पिक करने वाले हो। लग जाना 7 तारीख को Flipkart एंड Amazon पे खरीदने के लिए, जितना हो सके उतना जल्दी खरीदो। एंड खरीदने की बात आई है तो I want to give a message to all of you. मुझे अलग अलग एज ग्रुप से लोग फॉलो करते हैं। अगर आप यंग हो, अगर आपके पेरेंट्स आपको iPhone दिलवा रहे हैं तो प्लीज़ यार, खाली एप्पल का लोगो है, हवाबाजी के लिए iPhone मत खरीदो, अननेसेसरी अपने पेरेंट्स पे स्ट्रेन मत डालना। अगर आप अफोर्ड कर सकते हो एंड यू फील कि कहीं ना कहीं ये आपकी लाइफ को पॉजिटिवली इंपैक्ट कर रहा है, आपको कुछ काम में आ रहा है, तो ही इतने पैसे डालो। मतलब अननेसेसरी जिद करके पेरेंट्स पे बर्डन मत डालना, ईएमआई का स्ट्रेन मत लेना। आप खुद भी अर्न कर रहे हो तो खाली एप्पल के लोगों के लिए, शो ऑफ करने के लिए, हवाबाजी करने के लिए प्लीज़ ईएमआई के चक्कर में मत पड़ना। Only buy this if you can afford it, क्योंकि 20,000 शायद iPhone तो सस्ता हो गया पर आपके अल्टीमेटली 50,000 तो जाने ही वाले, तो वो पैसे तो आपको देने ही है, लाइफ में कुछ फ्री नहीं है। यूज योर मनी वाइजली। शायद आज अगर आपके पास iPhone लेने का बजट नहीं है, टेंशन मत लो, मेहनत करोगे, कल परसों एक दो साल में कुछ ना कुछ क्लिक हो ही जाएगा and you will also be able to buy everything that you want. As a creator it's my responsibility to give you this message. बाकी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप जाके खरीद सकते हो। ऑलरेडी मैंने और रिव्यूज बनाए और डील्स पे भी वीडियोस आने वाले हैं, so stay tuned for that. यहाँ पे आपको मेरे कुछ और वीडियोस मिल जाएंगे। वीडियो अच्छा लगा लाइक करो, नहीं अच्छा लगा दो बार डिसलाइक कर लेना। Stay safe and I will be back in a notifications very very soon.